हमें पता है आपका सपना है राफेल की तरह उड़ान भरने का, हमें पता है आपका सपना है विक्रांत की तरह गहराइयों को मापने का। तो आपके इसी सपने को साकार करने के लिए Exampuur Defence Warrior टीम लेकर आई है एयरफोर्स के लिए राफेल बैच और नेवी के लिए विक्रांत बैच, जिसमें आपको मिलेंगे six plus hour live classes, thousand plus hours total live classes, daily notes, PDFs और साथ ही साथ स्पेशल प्रैक्टिस सेशन। तो अपने सपने को साकार करने के लिए आज ही डाउनलोड करें Exampur ऑफिशियल ऐप को। धन्यवाद।
चलो हेलो दोस्तों, वेलकम टू Exampur। हम Exampur कलम से क्रांति। Welcome to Exampur Defence Warrior। तो आज हम दोस्तों बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़ने वाले हैं जो कि आपका एग्जाम में पूछे जाते हैं। यहाँ से क्वेश्चंस आपका चाहे एनडीए का पेपर हो, चाहे सीडीएस का पेपर हो, किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो बहुलक आपका एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर से आपका ये लिया जाता है। ठीक है, क्लास ट्वेल्थ में आपका बहुलक पढ़ाया जाता है, तो उसी में आपको पॉलीमर, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं, तो पॉलीमर के हम टाइप देखने वाले हैं। पॉलीमर में बेसिकली हम जो मेन चीजें आपके आपसे जो एग्जाम में पूछी जाती हैं हम उन्हीं पे फोकस करेंगे। बाकी बहुलक को अगर हम पढ़ें, पॉलीमर को पढ़ें तो बहुत ज्यादा डिटेल होती है। और अगर हम देखें तो हमारा जो पॉलीमर है ना, बहुलक, वो हमारी दैनिक जीवन में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो बहुलक का यूज करके बनाई जाती है, मतलब पॉलीमर का यूज करके बनाई जाती है। अब पॉलीमर में तीन इंपॉर्टेंट चीजें हम लोग पढ़ते हैं। पहली अगर हम बात करें यहाँ पे पॉलीमर की, अगर हम बात करें जिसे हिंदी में बहुलक बोलते हैं, तो इसमें हम प्लास्टिक पढ़ते हैं। प्लास्टिक का मतलब है, आ, प्लास्टिक की हम बात करेंगे, उनके दोनों टाइप की बात करेंगे। तो प्लास्टिक आपका बहुलक होता है, एक पॉलीमर होता है, ये आपको याद रखना है। फिर अगर हम फाइबर की बात करें तो आजकल आपने देखे होंगे फाइबर की आजकल कुर्सियां होती हैं, मेज होती हैं, फाइबर के आपने देखे होंगे बर्तन आजकल होते हैं ना। आजकल पहले क्या होता था, जो गांव में पत्तल का यूज करके, बड़े बड़े केले के पत्ते का यूज करके खाना खिलाया जाता था, लेकिन आज की डेट में आपने देखा होगा व्हाइट कलर की फाइबर की प्लेटें आती हैं, फाइबर के कप आते हैं। आजकल कुल्हड़ की जगह फाइबर के चाय चाय वाले कप आते हैं, है ना। तो वो सब जो है ना, वो सब पॉलीमर की देन है। वो किसकी देन है? सारी चीजें पॉलीमर की देन है। आपने देखा होगा कि आजकल बारात में जाते हो या कहीं भी जाते हो तो वहां पे जो पत्तलें होती हैं जो व्हाइट कलर की होती हैं, एकदम मजबूत होती हैं, बड़ी हल्की होती हैं, हल्की होती हैं, एकदम मजबूत होती हैं, स्ट्रांग होती हैं। तो वो सब सब पॉलीमर है। सब क्या है? पॉलीमर है, बहुलक के प्रकार है। और प्लास्टिक आपने देखी होगी आजकल प्लास्टिक के बर्तन, प्लास्टिक की कुर्सी, प्लास्टिक के बाल्टी, प्लास्टिक के मग और प्लास्टिक की कई सारी चीजें बनाई जाती हैं। तो प्लास्टिक ये सब बहुलक की देन है, पॉलीमर की देन है। इन पे रिसर्च होती रहती है, इन पे क्या होती रहती है, हर वक्त रिसर्च होती रहती है और नया नया मटेरियल बनाते जाते हैं, स्ट्रांग मटेरियल बनाते जाते हैं। मतलब जैसी मटेरियल की रिक्वायरमेंट है उस तरीके का मटेरियल जब तक नहीं मिल जाता तब तक ये लोग एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं। इसी को हम रिसर्च कहते हैं। क्या कहते हैं? इसी को हम रिसर्च कहते हैं, जिसपे लोग पीएचडी करते हैं, जिसपे लोग रिसर्च करते रहते हैं और नया नया पदार्थ बनाते रहते हैं और वो आपके सामने लाते रहते हैं। ठीक है, तो आज का ये जो टॉपिक है आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पहला एक, एक पॉइंट आप समझ लीजिए कि इस टॉपिक में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। पॉलीमर की बात करेंगे, बहुलक की बात करेंगे, इसमें प्लास्टिक पढ़ेंगे हम, इसमें फाइबर पढ़ेंगे और इसमें रबड़ पढ़ेंगे। तो करें स्टार्ट, जल्दी से बताइए सभी लोग। जय हिंद दोस्तों, गुड मॉर्निंग सभी लोगों को। तो बताइए स्पीड में क्या आपकी क्लास स्टार्ट की जाए? ठीक है, चलिए शेयर कर दो एक बार क्लास को, जल्दी से शेयर कर देंगे और लाइक कर लीजिए। जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं एक बार क्लास को लाइक कर लो, फिर हम आपकी क्लास को धमाकेदार बढ़िया तरीके से शुरुआत करते हैं। कौन कौन आ चुके हैं? इंग्लिश स्पीकिंग नेहा, पीयूष कुशवाहा, विशाल, सुहेल, संदीप। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले पॉलीमर की डेफिनेशन से हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे किससे? पॉलीमर की डेफिनेशन से दोस्तों बात करेंगे। अब एक एक करके, एक एक करके इन पॉइंट्स को नोट करते जाना, समझते जाना। शॉर्ट में पॉइंट्स को नोट करना है, समझाऊंगा एक एक पॉइंट और आपको शॉर्ट में नोट करना है, जिससे आपको सारी चीजें एकदम क्लियर कट समझ आए। ठीक है, सबसे पहले अगर हम यहां पे बात करें पॉलीमर की, चलिए तो सबसे पहले हम बहुलक की बात करेंगे। इसको ग्रीक वर्ड में हम क्या कहते हैं? पॉली का मतलब होता है मैनी, पॉली का मतलब होता है बहुत सारी। आप सभी को पता है पॉली का मतलब होता है बहुत सारी, एक से ज्यादा, है ना, मैनी बहुत सारी चीजें। तो एक से ज्यादा चीजों को मैनी कहते हैं। क्या कहते हैं? पॉली कहते हैं, पॉली। और यहां पे जो मर है ना, मर, मर का मतलब होता है यूनिट या पार्ट, या पार्ट, किसी भी चीज की यूनिट या किसी भी चीज का पार्ट। तो यहां पे दो चीजें जरा कोशिश करना समझने की। चलिए, तो हमने सबसे पहले क्या बताया आपको? पॉली का मतलब बहुत सारी, मर का मतलब होता है यूनिट्स। तो बहुत सारी यूनिट मिलकर पॉलीमर बनाती हैं। क्या बनाती हैं? बहुत सारी यूनिट मिलकर पॉलीमर बनाती हैं। यूनिट को हम यहाँ पे इंग्लिश में क्या बोलेंगे? मर बोलेंगे। और पॉली का मतलब होता है मैनी, तो पॉलीमर क्या है आपका, बहुलक है, ठीक है। अब यहां पे एक बात याद रखना, पॉलीमर मॉलिक्यूल है हाई मॉलिक्यूलर मास। अब देखो यहां पे एक एग्जांपल लेते हैं, हमने आपको एथिलीन का एग्जांपल बताया था, एक एथिलीन बताया था C H two double bond C H two, ये आपकी एथिलीन होती है। क्या होती है? एथिलीन। या तो आप ऐसे लिख लो इसको, या फिर आप इसको ऐसे लिख लो सी टू एच फोर। क्या लिख लो? सी टू एच फोर। ये होती है एथिलीन, या जिसको हम एथीन कहते हैं, या जिसको हम एथीन कहते हैं या एथिलीन कहते हैं। इतनी बात क्लियर है। ये है एक यूनिट, इसी को हम क्या बोल रहे हैं, एक यूनिट है, ये एक पार्ट है। तो ये जो एक पार्ट है ना, इसी को हम एक लक कहते हैं। क्या कहते हैं? एक लक कहते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं? एक लक कहते हैं। या फिर हम इंग्लिश में अगर बात करें तो इसको हम मोनोमर कहते हैं। क्या कहते हैं? मोनोमर कहते हैं। इस एक यूनिट को हम मोनोमर कहते हैं, एक लक कहते हैं। तो ये जो एथिलीन है ना, ये एक लक है, एक मोनोमर है, क्योंकि ये एक यूनिट है, एक पार्ट है। अब ऐसी कई सारी यूनिट जोड़ते चले जाओ आप, नंबर ऑफ यूनिट जोड़ते चले जाओ, तो ऐसी C two H four, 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 हजारों यूनिट जोड़ते चले जाओ, तो वो हो जाएगा मैनी। क्या हो जाएगा? पॉली हो जाएगा। तो यहां पे सी टू एच फोर और फिर इसको ब्रैकेट में ऐसे करके लिख दिया जाता है स्मॉल एन। अब ये जो स्मॉल एन है ना, ये कोई भी नंबर हो सकता है, दस हो सकती है यूनिट, पांच हो सकती है, पंद्रह हो सकती है। तो ये जो एन है ना, ये नंबर ऑफ यूनिट्स हैं ये वाले, तो इसीलिए ये बन जाता है पॉलीमर। ये क्या बन जाता है? पॉलीमर, बहुलक बन जाता है। ये एक लक है, मोनोमर है, तो ये बन जाएगा पॉलीमर, बहुलक, क्योंकि बहुत सारी यूनिट, एक लक की बहुत सारी यूनिट कोवैलेंट बॉन्ड से जुड़ती हैं, सहसंयोजक बंध से ये आपस में जुड़ती चली जाती हैं, जुड़ती चली जाती हैं और एक लंबी चेन बनाती है, एक लंबी चेन बनाती है, जिसको हम कहते हैं बहुलक यानी पॉलीमर कहते हैं। इतनी बात समझ आई कि नहीं? ठीक है, तो ये क्या बन जाता है? पॉलीमर बन जाता है, बहुलक बन जाता है। अब यहां पे आपको जो याद रखना है, तो यही जो है आपकी पॉलीथीन है, इसी को हम क्या कहते हैं? पॉलीथीन कहते हैं। ये जो आपकी पॉलीथीन होती है ना, पॉलीथीन, या तो इसको आप पॉलीथीन कह दो या फिर इसको आप पॉलीएथिलीन कह दो। क्या कह दो? पॉलीएथिलीन कह दो, पॉलीएथिलीन कह दीजिए, ठीक है, पॉलीएथिलीन कह दीजिए या पॉलीथीन कह लीजिए, ये यही होता है, पॉलीथीन का फॉर्मूला यही होता है। और आपसे क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो ये पूछा जाता है कि पॉलीथीन का मोनोमर क्या है, तो पॉलीथीन का मोनोमर है एथीन। क्या है? पॉलीथीन का मोनोमर है एथीन, और एथीन को एथिलीन भी बोलते हैं। इतनी बात समझ आई कि नहीं? अभी चलिए अब आगे देखते हैं, जल्दी से देखिए आगे। लार्ज नंबर ऑफ मोनोमर्स, हमने क्या बताया, ये आपका monomer C two H four ethene, example के तौर पे हमने ली एथीन या एथिलीन इसको बोलेंगे, ठीक है। ये मोनोमर है, ये लार्ज नंबर में बहुत सारे मोनोमर जुड़ेंगे, बहुत सारे मोनोमर जुड़ेंगे तो ये क्या बना देंगे, ये बना देंगे पॉलीमर। क्या बना देंगे, पॉलीमर बना देंगे, यानी ये बना देंगे बहुलक। और इस प्रोसेस को पॉलीमराइजेशन कहा जाता है, इस प्रोसेस को पॉलीमराइजेशन या बहुलकन कहा जाता है। क्या कहा जाता है, बहुलकन या पॉलीमराइजेशन कहा जाता है। बहुत सारे मोनोमर्स आपस में जुड़ते हैं, कोवैलेंट बॉन्ड के द्वारा जुड़ते चले जाते हैं, और वो कोवैलेंट बॉन्ड के द्वारा जुड़ते चले जाएंगे तो क्या बना देंगे, बहुलक बना देंगे। इतनी बात समझ आ गई कि नहीं, क्लियर है। अब हम आगे बात करते हैं, जरा नेक्स्ट पॉइंट समझिएगा। प्लास्टिक जितनी भी हमने बताई एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम बात करें, जितनी भी प्लास्टिक की बाल्टियां होती हैं, जितने भी कप होते हैं, प्लास्टिक की तस्तरी होती है, तस्तरी मतलब जानते होंगे प्लेट वगैरह, है ना, खिलौने प्लास्टिक के, कपड़े, है ना, टायर, गियर, है ना, मशीन के बहुत सारे पुर्जे, मशीन के बांसर वगैरह जो होते हैं, विद्युत रोधी पदार्थ, ये सब आपके Polymers हैं। ये सब क्या है, Polymers हैं। आजकल जितनी भी हम डेली यूज वाली चीजें देखते हैं ना, चाहे वो आपके स्विचेस हों, बैकेलाइट का बना होता है, बैकेलाइट एक पॉलीमर का टाइप है। अगर हम यहाँ पे बात करें प्लास्टिक की चीजें, जितनी भी प्लास्टिक की चीजें हैं वो सब पॉलीमर के प्रकार हैं। रबड़ की चीजें, प्लास्टिक की चीजें, फाइबर की चीजें, सारी के सारी क्या है, पॉलीमर की देन है। तो आप देखो अपने आसपास सब में पॉलीमर ही पॉलीमर दिखाई पड़ेगा, ठीक है। तो आगे बात करते हैं, ये यूजेस हो गए पॉलीमर के। अब जरा हम इनके टाइप देख लेते हैं दोस्त। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे पॉलीथीन की हमने अभी बात की आपको, पॉलीथीन के बारे में अभी हमने आपको बताया, किसके बारे में बताया, पॉलीथीन के बारे में बताया, दिख रहा है ये, देखना, पॉलीथीन के बारे में हमने आपको बताया, पॉलीथीन के बारे में बताया। तो ये आपका एथीन लिया हमने, एक यूनिट एथीन की ली, C H two double bond C H two, और इसमें बहुत सारी यूनिट ले ली हमने, तो इसमें एन, एन कर दिया। तो ये है रिपीटिंग यूनिट। ये क्या है, रिपीटिंग यूनिट है, यानी बहुत सारी यूनिट, यूनिट मिल रही है एथीन की, तो बन जाती है आपकी पॉलीथीन पॉलीमर। क्या बन जाती है, पॉलीथीन पॉलीमर बन जाती है। इसको ऐसे दिखा देते हैं, पॉलीथीन पॉलीमर बन जाती है। इसको हम ऐसे दिखा देते हैं, मतलब और भी यूनिट जुड़ सकती हैं। तो C H two dash single bond, C H two single bond, C H two single bond और डैश एन कर देंगे, मतलब तो ये आपकी पॉलीथीन पॉलीमर हो गई। क्या हो गई, पॉलीथीन पॉलीमर हो गई। इतनी बात समझ आ गया। स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए जल्दी से। इसके बाद हम बात करेंगे जैसे नायलॉन 6,6, नायलॉन 6,6 भी एक पॉलीमर है, नायलॉन 6,6 भी एक पॉलीमर है। हमने आपको कार्बन एंड इट्स कंपाउंड में एथीन के बारे में बताया था, एथिलीन के बारे में बताया था, जिसका फॉर्मूला था C two H four. तो C two H four ethylene होती है, एथीन होती है, वो एक यूनिट मोनोमर है, एक यूनिट वो क्या कहलाएगी, मोनोमर कहलाएगी। उस एक यूनिट को हम मोनोमर कहेंगे और उस एक यूनिट को हम क्या कहेंगे, एकलक कहेंगे। बहुत सारी यूनिट एथीन के मिलकर क्या बना देती है, एथिलीन बना देती है, जिसको हम क्या कहते हैं, पॉलीथीन कहते हैं। इतनी बात समझ आई सभी को। तो एनएच, अब आपको ये बात क्लियर हो गई। अब जरा नेक्स्ट देखो, एक और आपका पॉलीमर का एग्जाम्पल है नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स। तो जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो आपसे पूछा जाएगा, मैं यहां पे लिख दे रहा हूं, क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। पहला क्वेश्चन यहां से ये बन जाएगा कि जो पॉलीथीन है, पॉलीथीन है, पॉलीथीन है, पॉलीथीन का मोनोमर का नाम बताओ। पॉलीथीन के मोनोमर का नाम अगर हम पूछे तो एथीन आप आंसर करेंगे, जिसका फॉर्मूला क्या है, सी टू एच फोर है। बात समझ आई कि नहीं? क्योंकि ये कई सारी यूनिट मिलकर क्या बनाती है, पॉलीथीन बनाती है। अब आपसे नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स का पूछा जाएगा, नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स का पूछा जाए मोनोमर, तो आप क्या आंसर करोगे वो मैं आपको यहां पे लिख के दे रहा हूं। तो जरा समझिए, अगर हम यहां पे बात करें, ये है आपका N H two C H two six, छह सी एच टू है बीच में, और फिर एन एच टू, फिर एन एच टू, इसे एमाइड बोलते हैं, आगे हम बात करेंगे। फॉर्मूला अगर आपको याद हो जाए तो ठीक है, नहीं याद हो रहा तो आपको याद करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। इसको हम हेक्सामेथिलीन डाइएमीन कहते हैं। क्या बोलते हैं? हेक्सामेथिलीन, हेक्सामेथिलीन। हेक्सा क्यों बोल रहे हैं? छह है ना, छह मैथिलीन ग्रुप जुड़े हुए हैं। ये क्या है? छह मैथिलीन ग्रुप। तो हेक्सामेथिलीन, हेक्सामेथिलीन और दो एमाइड ग्रुप हैं, तो हम क्या बोलेंगे? Di amide. डाई मतलब दो, एमाइड, तो इसका नाम हो जाता है, है ना। अब एमाइड को हम सिंपली एमाइन बोल देंगे। तो ये आपका हेक्सामेथिलीन डाई एमाइन, हेक्सामेथिलीन डाई एमाइन ये एक यूनिट है, एक लक है, एक मोनोमर है, और इसकी कई सारी यूनिट मिलकर किसके साथ? एडिपिक एसिड के साथ। एडिप, इसकी बहुत सारी यूनिट और एडिपिक एसिड की बहुत सारी यूनिट, इन दोनों को मिलाकर आपका नायलॉन बनता है। इन दोनों को मिलाकर आपका नायलॉन बनता है, ये याद रखेंगे। फॉर्मूला याद करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है। इसको हम बोलते हैं एडिपिक एसिड। अब आपको देखो याद करने की क्या चीज जरूरत है वो समझिए। एडिपिक अम्ल यानी एडिपिक एसिड और हेक्सामेथिलीन डाइएमीन, इन दोनों को मिला के इनकी कई सारी यूनिट, यानी कि ये हेक्सामेथिलीन डाइएमीन इसकी बहुत सारी यूनिट और एडिपिक एसिड की बहुत सारी यूनिट, इनको मिलाया जाता है तो आपको क्या मिलेगा? नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स मिलेगा। ये आपको याद रखना है। तो आपसे ये पूछा जाए, और देखो जब एक से ज्यादा मोनोमर, एक से ज्यादा प्रकार के मोनोमर मिलते हैं तो वो कोपॉलीमर कहलाते हैं। वो क्या कहलाते हैं? तो ये जो आपका है ना, ये कोपॉलीमर है। क्या है? कोपॉलीमर है। इसको आप लोग याद रखेंगे। This one is copolymer. Nylon six comma six is copolymer. क्यों कोपॉलीमर है? क्योंकि इसमें हेक्सामेथिलीन डायमीन और एडिपिक एसिड दो अलग-अलग प्रकार के मोनोमर मिल रहे हैं। तो जब दो अलग अलग प्रकार के एक एकलक यानी मोनोमर मिलकर पॉलीमर बनाते हैं तो वो आपके कोपॉलीमर कहलाते हैं। वो क्या कहलाते हैं? कोपॉलीमर कहलाते हैं। तो यहां से क्वेश्चन जो पूछा जाएगा वो ये पूछा जाएगा कि हेक्सामेथिलीन डायएमीन और एडिपिक एसिड किसके कोपॉलीमर, मतलब किस पॉलीमर को बनाने में यूज किया जाता है, नायलॉन 6,6। बात क्लियर है? क्वेश्चन ऐसे पूछा जाएगा, नायलॉन 6,6 के को मोनोमर कौन से हैं, तो आप आंसर करेंगे हेक्सामेथिलीन डायएमीन एडिपिक एसिड। अभी और आगे इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो ये पॉलीमर इस तरीके से बनते हैं, रिपीटेड यूनिट जुड़ती चली जाती हैं। ठीक है भाई, आपका सिलेबस अब हो जाएगा फरवरी, फरवरी में खत्म हो जाएगा आपका, फरवरी में पूरा खत्म हो जाएगा एनडीए का पेपर सिलेबस। ठीक है, सिलेबस की टेंशन बहुत लेते हो, पढ़ने पे फोकस नहीं करते हो, सिलेबस की टेंशन लेते हो। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे टाइप होते हैं पॉलीमर के, पॉलीमर के टाइप होते हैं on the basis of source. तो जरा ध्यान से देखो, पॉलीमर की अगर हम टाइप की बात करें, पॉलीमर के अगर हम टाइप की बात करें तो यहां पे आपके नेचुरल Polymers होते हैं जिसे हम कहते हैं प्राकृतिक बहुलक। तो नेचुरल Polymers में आपके आते हैं, देखो these polymers are found in plant and animals. जो प्लांट होते हैं ना, जो प्लांट होते हैं पौधे, और जो एनिमल्स होते हैं यानी जो फैट होता है, वसा होती है, प्रोटीन होती है, उनमें जो पाए जाते हैं वो पॉलीमर आपके नेचुरल पॉलीमर कहलाते हैं। इसमें कैटेगरी आती है जो प्रोटीन है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि प्रोटीन एक प्राकृतिक बहुलक है। प्रोटीन के जब फॉर्मूले की बात करोगे ना तो प्रोटीन का फॉर्मूला बहुत सारी यूनिट से मिलकर बना होगा, बहुत सारी यूनिट से मिलकर बना होगा, लंबा लंबा फॉर्मूला होगा, इसीलिए पॉलीमर है। क्या है? नेचुरल पॉलीमर है। प्रोटीन की बात करें नेचुरल पॉलीमर है। सेलुलोज की बात करें नेचुरल पॉलीमर है। अगर हम स्टार्च की बात करें नेचुरल पॉलीमर है। अगर हम रेजिन, जिसको हम गोंद बोलते हैं ना, गोंद आपने देखा होगा पेड़ों में चिपचिपा पदार्थ होता है, रेजिन की बात करें, गोंद की बात करें, प्राकृतिक बहुलक है। रबड़ की बात करें जो पेड़ों से निकलती है, प्राकृतिक बहुलक है। नोट करो, क्वेश्चन पूछा जाता है नेचुरल Polymers क्या होते हैं। नेचुरल Polymers आपको कहां से मिलेंगे? पेड़ों से मिलेंगे, प्लांट से मिलेंगे और आपको कुछ जानवरों से मिलेंगे यानी एनिमल से मिलेंगे। एग्जाम्पल क्या क्या है? प्रोटीन। तो प्रोटीन आपका एग्जाम किसमें, हम लोग प्रोटीन से ही मिलकर बने एक तरीके से। तो प्रोटीन आपके क्या है? बहुलक है, Polymers हैं। सेलुलोज क्या है? पॉलीमर है, बहुलक है। स्टार्च की बात करें, गोंद, रेजिन की बात करें, रबड़ की बात करें, ये सारे के सारे क्या है? पॉलीमर हैं। किस प्रकार के पॉलीमर हैं? नेचुरल Polymers हैं यानी प्राकृतिक बहुलक हैं। इतनी बात समझ आ गई कि नहीं? इतनी बात क्लियर है?
बिल्कुल एनडीए के लिए है क्लास ये, एनडीए सीडीएस दोनों के लिए है। लिखा तो है साफ साफ थंबनेल में भाई, बताओ आप लोग यही नहीं समझ पाते हो कि किसके लिए क्लास है किसके लिए नहीं है। थंबनेल देख के आप लोग पता नहीं, थंबनेल नहीं देखते हो क्या? सामने थंबनेल में लिखा हुआ है बड़ा बड़े अक्षर में nda Foundation Batch 2.0 और सीडीएस इसलिए लिख दिया है क्योंकि यही वाला टॉपिक सीडीएस में भी पूछा जाता है सेम। तो एनडीए सीडीएस की एक साथ हमने ये थ्योरी की क्लास कर दी है। और जो क्वेश्चन प्रैक्टिस की क्लास है वो शाम को तीन बजे होती है, दोपहर, शाम कह दो दोपहर तीन बजे होती है, समझ रहे हो। तीन बजे आपकी CDS/NDA के क्वेश्चन प्रैक्टिस हो रहे हैं अब डेली, और डेली चलेंगे क्वेश्चन प्रैक्टिस। और ग्यारह बजे वाली क्लास में थ्योरी और कॉन्सेप्ट की क्लास चल रही है, ठीक है। तो आपको हम कई बार बता चुके हैं। चलिए आगे बात करते हैं। तो ये नेचुरल Polymers आपको समझ आ गए होंगे। अब यहां पे बात करते हैं सेमी सिंथेटिक Polymers, अर्ध कृत्रिम बहुलक। सेमी यानी कुछ तो ये नेचुरली प्राप्त होते हैं और कुछ इनको मॉडिफाई करके बनाया जाता है, कुछ नेचुरली प्राप्त होते हैं और कुछ मॉडिफाई करके इनको बनाया जाता है, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। तो सेमी सिंथेटिक पॉलीमर की अगर हम बात करें, ये आपके जो सेलुलोज होते हैं ना, सेलुलोज, सेलुलोज आप जानते होंगे पेड़ पौधों में जो पाया जाता है, है ना, पेड़ पौधों में जो सेलुलोज होता है ये एक कॉम्प्लेक्स प्रोटीन है। तो सेलुलोज की अगर हम बात करें और सेलुलोज एसीटेट की बात करें, इनको मिलाकर आपका बनाया जाता है क्या, रेयॉन बनाया जाता है। ये रेयॉन, रेयॉन, तो ये जो रेयॉन है ना, ये आपका सेमी सिंथेटिक फाइबर कहलाता है। सेमी सिंथेटिक का मतलब ये कुछ नेचुरल और कुछ कृत्रिम, मतलब कुछ नेचुरल है और कुछ कृत्रिम है, मतलब इसे कुछ नेचुरल चीजों से, नेचुरल चीजों का यूज करके, प्राकृतिक चीजों का यूज करके, जैसे सेलुलोज का यूज करके और कुछ मॉडिफाई करके इसको बनाया गया है रेयॉन को। और रेयॉन को इसीलिए क्या कहा जाता है, आर्टिफिशियल सिल्क कहा जाता है, कृत्रिम रेशम कहा जाता है। क्या कहा जाता है, रेशम। आप जानते हो रेशम की साड़ी, रेशम है ना, तो रेशम, इसको कृत्रिम रेशम, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो रेयॉन है ना, ये आपका आर्टिफिशियल सिल्क कहा जाता है। क्या कहा जाता है, आर्टिफिशियल सिल्क कहा जाता है, जिसको हम आर्टिफिशियल सिल्क यानी कृत्रिम रेशम कहते हैं। क्यों आर्टिफिशियल सिल्क है? क्योंकि इसको हम सेलुलोज से नेचुरली पहले ले आए सेलुलोज को, फिर उसका यूज करके उसके कुछ डेरिवेटिव का यूज करके, जैसे सेलुलोज एसीटेट हो गया, जैसे सेलुलोज नाइट्रेट हो गया, इनका यूज करके इसको ढाला जाता है, इसको बनाया जाता है, ठीक है। तो वो आपका क्या कहलाएगा, कृत्रिम सिल्क, रेशम यानी आर्टिफिशियल सिल्क, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई। आगे बात करते हैं नेक्स्ट। देखिए यहाँ पे पॉइंट, पॉइंट जितने बता रहे यही आपके क्वेश्चन के रूप में पूछे जाएंगे। सिंथेटिक पॉलीमर अब आ जाता है। सिंथेटिक पॉलीमर जो कृत्रिम बहुलक है, सिंथेटिक पॉलीमर, अभी हमने नेचुरल पॉलीमर की बात की, सेमी सिंथेटिक पॉलीमर की बात की, अब ये सिंथेटिक पॉलीमर है जिनको बनाया जाता है अलग अलग केमिकल का यूज करके, इनको प्रॉपरली बनाया जाता है, लैब में रिसर्च करके इनको बनाया जाता है। तो वो आपके क्या होते हैं, तो वैरायटी ऑफ सिंथेटिक, यानी बहुत सारे सिंथेटिक Polymers हैं जिनमें से आपका प्लास्टिक आता है। और प्लास्टिक में जैसे पॉलीथीन अभी हमने बताई थी, पॉलीथीन आपकी एक सिंथेटिक आ, क्या है? पॉलीमर है, यानी कृत्रिम बहुलक है जिसको बनाया गया है। और सिंथेटिक फाइबर जैसे कि नायलॉन 6,6, नायलॉन 6,6 आपका एक सिंथेटिक फाइबर है, कृत्रिम फाइबर है जिसको हम बहुलक भी बोलेंगे, तो ये सिंथेटिक पॉलीमर हो गया। और एक सिंथेटिक रबड़ ब्यूना एस करके है, ब्यूना एस जिसका यूज टायर बनाने में किया जाता है, अभी हम आगे बताएंगे। ब्यूना एस रबड़ का एक प्रकार है। तो रबड़ हो गई, पॉलीथीन हो गई, प्लास्टिक, यानी प्लास्टिक के अंदर पॉलीथीन आती है, रबड़ के अंदर ब्यूना एस आती है, और फाइबर में आपका नायलॉन 6,6 आता है। तो ये जो तीनों कैटेगरी हैं, प्लास्टिक, फाइबर और रबड़ के जो एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, ये सब सिंथेटिक Polymers हैं, यानी कृत्रिम बहुलक हैं। क्या है? सिंथेटिक पॉलीमर, कृत्रिम बहुलक। इनको शॉर्ट में लिख लेना बिल्कुल, ठीक है। और इनका बहुत ज्यादा यूज है हमारी डेली लाइफ में, इनका हमारी डेली लाइफ में इतना ज्यादा यूज है कि जितनी भी चीजें हमें आसपास दिखाई पड़ती हैं वो सारी की सारी चीजें आपकी प्लास्टिक की, रबड़ की, आजकल प्लास्टिक की, रबड़ की एक से एक बेहतरीन खिलौने, एक से एक बेहतरीन डिवाइसेस बन रही है, एक से एक बेहतरीन मतलब डेली यूज वाली चीजें बन रही है प्लास्टिक, रबड़ और फाइबर का यूज करके, सब पॉलीमर की देन है, ठीक है। अब एक एक करके देख लेते हैं इनको। तो ये आपके क्या है? सिंथेटिक पॉलीमर है, जिन्हें हम क्या बोलेंगे? कृत्रिम बहुलक बोलेंगे। अब सबसे पहले बात आती है प्लास्टिक की। सबसे पहले बात आती है प्लास्टिक की। प्लास्टिक दोस्त दो प्रकार की है। प्लास्टिक की बात करें तो हमने आपको ऑलरेडी बता दिया कि ये प्लास्टिक क्या है, थर्मो प्लास्टिक क्या है, कृत्रिम बहुलक है, यानी सिंथेटिक पॉलीमर है। प्लास्टिक की बात करें तो दो प्रकार की है। पहली जो आपकी है वो थर्मोप्लास्टिक होती है। क्या होती है? थर्मोप्लास्टिक। थर्मोप्लास्टिक थर्मोप्लास्टिक क्या होती है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पहली आपकी थर्मोप्लास्टिक है, इसके बारे में नोट करो। थर्मोप्लास्टिक को जब आप गर्म करते हो तो ये मुलायम हो जाती है, गर्म करने पर सॉफ्ट हो जाती है, गर्म करने पर नरम हो जाती है, मुलायम हो जाती है। और इसको अगर हम ठंडा कर दें, इसको ठंडा कर दें तो ये हार्ड हो जाती है, कठोर हो जाती है, और ये बार बार हो जाती है। मतलब हमने किसी प्लास्टिक को गर्म किया, मुलायम हो गई, ठंडा किया, कठोर हो गई, गर्म किया, मुलायम हो गई, ठंडा किया, गर्म कठोर हो गई, ऐसा हम कई बार कर सकते हैं। तो हम उस प्लास्टिक को बार बार यूज भी कर सकते हैं, तो इसे हम रीयूज कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? बार बार हम इसको यूज कर सकते हैं। तो जो थर्मोप्लास्टिक होती है उसको सबसे बढ़िया तरीका है पहचानने का कि जो थर्मोप्लास्टिक है उसको हम गर्म करेंगे तो वो मुलायम हो जाएगी, और जब हम ठंडा करेंगे तो वो कठोर हो जाएगी, हार्ड हो जाएगी। और जब वो बार बार हम गर्म करें, बार बार मुलायम होगी, बार बार ठंडा करें, बार बार कठोर हो जाएगी। तो ये प्रॉपर्टी बार बार हम उसमें कर सकते हैं। तो इसका मतलब हम उसको अलग अलग रूपों में ढाल सकते हैं। तो जो थर्मोप्लास्टिक है उसको हम अलग अलग रूप में, अलग अलग ढांचे में हम ढाल सकते हैं, इसीलिए हम उसको बार बार यूज कर सकते हैं। तो ये वाली प्लास्टिक बार बार यूज होती है। बात क्लियर है, समझ आ गया कि नहीं?
ये बात अगर आपको क्लियर होगी तो नेक्स्ट पॉइंट पे अब इसके यूजेस और इसके टाइप देखते हैं जहां से क्वेश्चन बनते हैं। क्वेश्चन आपका दोस्त यहां से बनेगा इस टेबल से, जरा ध्यान से देखिए। पहले तो आप प्लास्टिक के प्रकार देखो और उनके मोनोमर्स याद रखने हैं। दिख रहा है ये एकदम साफ है ना, जूम कर लें थोड़ा सा, जूम नहीं होगा ये हो जाएगा। चलिए एक एक करके दिखाते जाएंगे और इनके यूजेस बाद में दिखाएंगे, पहले हम इनके टाइप दिखा देते हैं। तो जरा देखिए ध्यान से, इनको नाम याद कर लेना, इनके बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। सबसे पहले ये थर्मोप्लास्टिक के प्रकार है, थर्मोप्लास्टिक के प्रकार हैं, याद रखो। सबसे पहले पॉलीथीन, पॉलीथीन आपकी एक थर्मोप्लास्टिक है। पॉलीथीन की अगर हम बात करें, थर्मोप्लास्टिक आपने देखा होगा जिसमें कैरी बैग होते हैं ना, जिसमें सब्जी ले आते हैं, जिसमें हम बिल्कुल हल्की और मुलायम होती है और मजबूत बहुत ज्यादा होती है, तो वो पॉलीथीन होती है, है ना। बहुत ज्यादा दो दो किलो पांच पांच किलो हम पतली सी पन्नी में चीजें रख लेते हैं, वो फटती नहीं है, टूटती नहीं है, मजबूत प्लास्टिक होती है, तो वो आपकी थर्मोप्लास्टिक है, है ना। तो पॉलीथीन पहली कैटेगरी में आ जाएगी। दूसरी आपकी टेफ्लॉन की बात करें, टेफ्लॉन के बारे में अगर हम आगे बात पढ़ेंगे डिटेल में, तो पॉलीथीन हो गई, टेफ्लॉन हो गई, थर्मोप्लास्टिक है, ये क्या है, थर्मोप्लास्टिक है। और पॉलिस्ट्रीन की बात करें, पॉलिस्ट्रीन, तो पॉलिस्ट्रीन भी आपकी क्या है, थर्मोप्लास्टिक है। इसके बाद में पीवीसी, पॉलीविनाइल क्लोराइड, पीवीसी के पाइप वगैरह बनते हैं, अभी हम आगे बताएंगे। तो पीवीसी की बात करें तो ये भी आपकी क्या है दोस्त, पॉलीथीन है। पीवीसी क्या है आपकी, थर्मोप्लास्टिक है। ये सब अभी हम थर्मोप्लास्टिक के टाइप बता रहे हैं। एक होता है पॉलीप्रीन प्रोपीन, पॉलीप्रोपीन, ये भी आपकी थर्मोप्लास्टिक है। और एक है ल्यूसाइट, ये भी आपकी थर्मोप्लास्टिक है। कितने हो गए, एक दो तीन चार पांच छह, इन छह को आप नोट करो। सबसे पहले थर्मोप्लास्टिक होती क्या है वो हमने आपको बता दिया। और थर्मोप्लास्टिक क्या है, प्लास्टिक का प्रकार है। और प्लास्टिक किसका प्रकार है, सिंथेटिक पॉलीमर का प्रकार है, है ना, सिंथेटिक पॉलीमर का प्रकार है। और सिंथेटिक पॉलीमर किसका प्रकार है, आपके पॉलीमर का टाइप्स है, ठीक है। तो सबसे पहले हमने पॉलीमर की बात की। पॉलीमर के अंदर जाओगे तो पॉलीमर के टाइप्स आएंगे। कौन सा टाइप, सिंथेटिक पॉलीमर यानी कि कृत्रिम बहुलक। उसके अंदर जाओगे तो सिंथेटिक पॉलीमर के टाइप आएंगे, जिसमें पहला टाइप आ गया प्लास्टिक का, है ना। और उस प्लास्टिक के अंदर जाओगे तो दो प्रकार की प्लास्टिक है, जिसमें पहला टाइप हम क्या पढ़ रहे हैं, थर्मोप्लास्टिक, है ना, जिसको बार बार ठंडा गर्म कर सकते हैं। गर्म किया तो मुलायम हो गई, ठंडा किया तो कठोर हो गई। थर्मोप्लास्टिक के अंदर जाओगे तो ये इतने टाइप्स मिल रहे हैं आपको, polythene, Teflon, polystyrene, PVC, polyvinyl chloride, polypropene and lucite. ये सब आपके क्या हैं, ये आपके पॉली थर्मोप्लास्टिक हैं। ये सब किसके टाइप्स हैं, थर्मोप्लास्टिक के टाइप हैं। अब इनके जरा मोनोमर देख लेते हैं। यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, आपसे ये पूछेगा कि पॉलीथीन का मोनोमर क्या है। जैसे हमने अभी बताया था पॉलीथीन का मोनोमर एथिलीन होता है। क्या होता है, एथिलीन या एथीन बोल दो इसको, है ना। तो एथिलीन या एथीन आपका होता है मोनोमर इसका, जिसका फॉर्मूला होता है C H two double bond C H two.
या फिर जिसको हम क्या लिखते हैं, सी टू एच फोर लिखते हैं। तो पहला एक एक करके देखते जाओ। तो पॉलीथीन की मोनोमर की बात करें तो वो, वो आपका एथिलीन होता है। क्या होता है? एथीन या एथिलीन। बात क्लियर है। अब पॉलीथीन के यूजेस देख लेते हैं। वैसे तो आपको यूजेस पता है पॉलीथीन के क्या होते हैं, तो पॉलीथीन के यूजेस देखो जरा। पॉलीथीन के अगर हम यूजेस की बात करें तो सबसे पहले देखिए टॉयज, खिलौना बनाने में इस पॉलीथीन का यूज किया जाता है, है ना, खिलौना बनाने में। देखो इंग्लिश में मैं लिखा हुआ है, हिंदी में लिख दे रहा हूं सारी चीजें, समझा पूरा हिंदी में रहा हूं। मेकिंग टॉयज यानी कि खिलौना बनाने में, बोतल बनाने में, पॉली बैग्स जिसमें सब्जी वगैरह लाते हैं, बैग बनाने में, पाइप बनाने में और डस्टबिन बनाने में एटसेट्रा यूज किया जाता है। जो डस्टबिन होते हैं सस्ती क्वालिटी वाले, है ना, पाइप्स होते हैं बिल्कुल मुलायम वाले जो मुड़ सकते हैं, आराम से मुड़ जाते हैं, वो वाले पाइप। ये वाले कठोर वाले पाइप नहीं, वो पाइप जो आसानी से घूम जाते हैं, आसानी से मुड़ जाते हैं, वो वाले पाइप। और खिलौना, बोतल, पॉली बैग सबसे ज्यादा, तो ये पॉलीथीन का यूज है। तो तीन बातें याद रखना पॉलीथीन से रिलेटेड। पहला, इसका मोनोमर क्या है, एथिलीन है, यूजेस आप याद रखेंगे, और ये क्या है, थर्मोप्लास्टिक है। क्या है, थर्मोप्लास्टिक है। दूसरी तरफ चलते हैं, एक है आपका टेफ्लॉन। एक क्या है दोस्त, टेफ्लॉन। टेफ्लॉन की अगर हम बात करें, ये एक प्लास्टिक होती है, थर्मोप्लास्टिक होती है। टेफ्लॉन एक थर्मोप्लास्टिक है और इसका जो मोनोमर होता है ना, उसमें पाया जाता है फ्लोरीन। क्या पाया जाता है, फ्लोरीन। तो इसका जो सूत्र बनता है वो बनता है C two F four, C two F four. इसका मोनोमर होता है सी टू एफ फोर, जिसको हम कहते हैं टेट्राफ्लूरोएथिलीन। क्या कहा जाता है, टेट्राफ्लूरोएथिलीन या फिर टेट्राफ्लूरोएथीन। टेट्रा का मतलब यहां पे चार फ्लोरो, क्या है, चार फ्लोरीन है, तो हम चार को क्या बोलते हैं, टेट्रा बोलते हैं, और फ्लोरीन को क्या बोल देंगे, फ्लूरो बोल देंगे। और ये डबल बॉन्ड लगा है, दो कार्बन है, दो कार्बन के लिए एथ लगा देंगे, डबल बॉन्ड के लिए ईन लगा देंगे। आपको कुछ भी रटने की जरूरत नहीं है, हमने आपको सब कुछ सिखाया है। टेट्रा का मतलब चार, फ्लूरो का मतलब फ्लोरीन, तो चार फ्लोरीन क्या लिखेंगे, टेट्रा फ्लूरो। दो कार्बन हैं तो एथ लिखेंगे, डबल बॉन्ड है तो ईन लगाएंगे, तो टेट्राफ्लोरोएथिलीन ये आपका मोनोमर है। किसका दोस्त, ये किसका मोनोमर है, टेफ्लॉन का मोनोमर है। कई बार पूछा जाता है, टेट्राफ्लोरोएथिलीन शॉर्ट में ऐसे लिखते हैं। और इसकी कई सारी यूनिट यानी सी टू एफ फोर कई सारी यूनिट मिला दो आप, एन लगा दो तो ये बन जाएगा पॉली, तो पॉली लगा दो यहाँ पे पी और लिख दो, तो ये बन जाएगा पॉली टेट्राफ्लोरोएथीन, जो किसका नाम है, टेफ्लॉन का नाम है। किसका नाम है दोस्त, टेफ्लॉन का नाम है। तो टेफ्लॉन को हम क्या कहते हैं, पॉलीटेट्राफ्लूरोएथिलीन। क्या कहते हैं, पॉलीटेट्राफ्लूरोएथिलीन।
पॉली टेट्राफ्लोरोएथिलीन, ये आपका होता है टेफ्लॉन। क्या होता है? टेफ्लॉन होता है। तो टेफ्लॉन है क्या? थर्मोप्लास्टिक है। तो आपसे क्वेश्चन जो पूछा जाएगा वो ये पूछा जाएगा टेफ्लॉन क्या है, तो पहला आप बताओगे थर्मोप्लास्टिक है, फिर आप बताओगे टेफ्लॉन को बार बार ठंडा गर्म कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। टेफ्लॉन क्योंकि थर्मोप्लास्टिक है, गर्म किया तो मुलायम होगा, ठंडा किया तो कठोर हो जाएगा, बार बार हो जाएगा, बार बार यूज कर लेंगे। और इसका मोनोमर क्या होता है? टेट्राफ्लोरोएथिलीन, जिसका फॉर्मूला सी टू एफ फोर होता है। ये मोनोमर है, इसका एकलक है। कई सारे मोनोमर मिलकर क्या बनाते हैं? पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन, जिसका मतलब हो गया टेफ्लॉन। क्या हो गया? टेफ्लॉन। ये बात क्लियर है। इसके यूजेस देखो कहां कहां करते हैं। टेफ्लॉन का सबसे ज्यादा जो यूज किया जा रहा है बांसर बनाने में यूज किया जा रहा है, है ना। अभी दिखाएंगे आगे चल के बांसर क्या होता है। और सबसे ज्यादा इसका यूज कहां पे किया जा रहा है, जो आजकल फ्राई पैन होते हैं ना, जिसमें अंडे हम लोग आमलेट बनाते हैं, आजकल जो कुकर आ रहे हैं सब्जी बनाने वाले, तो उसमें सब्जी चिपकती नहीं है, तो जो ब्लैक कोटिंग होती है ना उसके अंदर, जो ब्लैक काले कलर की परत चढ़ाई जाती है, ब्लैक कोटिंग चढ़ाई जाती है बर्तनों में, अंडे वाले, अंडा बनाने वाले उस पैन, फ्राई पैन फ्राई वाले पैन में, है ना, तो जिसमें चिपकता नहीं है, तो वो नॉन स्टिकिंग जो कोटिंग है ना, वो आपकी टेफ्लॉन की ही बनाई जा रही है। इतनी बात क्लियर है, समझ आया कि नहीं? ठीक है, तो आपकी दो चीजें क्लियर हो गई आपको, पॉलीथीन टेफ्लॉन के बारे में आपको क्लियर हो गया। अब हम आगे बात कर लेते हैं नेक्स्ट। यहाँ पे देखो एक और पॉइंट की बात करते हैं, यहाँ पे पॉलिस्ट्रीन। अब तीसरा जो आता है पॉलिस्ट्रीन आता है। एक दो दो चीजें हमने देख ली। पॉलिस्ट्रीन भी, ये पॉलीथीन थी, ये पॉलिस्ट्रीन है, ठीक है, या पॉलीस्टाइरीन बोल दो, ठीक है, पॉलीस्टाइरीन बोल दो या पॉलिस्ट्रीन बोल दो, एक ही बात है। अब इसका जो मोनोमर है ये याद रखोगे, इसका मोनोमर होता है स्टाइरीन। इसका मोनोमर क्या है? स्टाइरीन है। तभी तो स्टाइरीन की बहुत सारी यूनिट मिलकर पॉलीस्ट्राइ पॉलीस्टाइरीन बनाई। बात समझ आ रही कि नहीं? स्टाइरीन की कई सारी यूनिट मिलकर पॉलीस्टाइरीन बनाई। तो ये स्टाइरीन का फॉर्मूला होता है जो आपको बिल्कुल भी याद नहीं रखना है। बस क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मोनोमर पॉलिस्ट्रीन का क्या होता है, तो आप याद रखेंगे स्टाइरीन होता है। क्या होता है? स्टाइरीन। अगर फॉर्मूला याद कर पाओ तो कर लेना, C six H five C H single bond C H double bond C H two. बात क्लियर है। तो बहुत सारी स्टाइरीन यूनिट मिलकर क्या बनाती है? पॉलिस्ट्रीन बनाती है, जो एक थर्मोप्लास्टिक है। इसका यूज कहां कहां करते हैं? इसका यूज करते हैं इंसुलेटर में, इंसुलेटर के रूप में, in the manufacturing of toys, यानी जो खिलौने होते हैं उनको बनाने में, रेडियो एंड टीवी के जो कैबिनेट्स होते हैं उनको बनाने में, कंगा बनाने में। कंगा जो होता है ना, प्लास्टिक वाला कंगा, वो आपका पॉलिस्ट्रीन का बना दिया जाता है। क्लियर है, ये बात समझ आ गई। अब जरा यहाँ पे पीवीसी, आप इसके बारे में कई बार पढ़ चुके हो। पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड, इसका क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा? पॉलीविनाइल क्लोराइड की जब हम बात करते हैं तो इसका मोनोमर होता है vinyl chloride, BC vinyl chloride, जिसका सूत्र होता है C H two double bond C H single bond C H C L, यानी इसको हम लिख सकते हैं C H two C H C L, बात क्लियर है। या C two H three C L, क्या लिख दे, लिख दोगे? C two H three C L, मतलब सी टू एच फोर था, सी टू एच फोर था, एक हाइड्रोजन को हटाकर क्लोरीन आ गया, तो ये बन जाएगा C two H three C L, ठीक है। तो ये आपकी कहलाती है विनाइल क्लोराइड। ये क्या है आपकी? विनाइल क्लोराइड। ये देखो सी टू एच फोर था, ठीक है, इसमें से एक हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दिया किसने? क्लोरीन ने, तो क्या बन जाएगा? C two H three C L, और उसी का ये स्ट्रक्चर है। तो C S, C two H three C L को क्या बोल रहे हैं हम? विनाइल क्लोराइड। ये कई सारी यूनिट मिलेंगी तो वो क्या बना देंगी? पॉलीविनाइल क्लोराइड, जिसको हम क्या बोलते हैं? पीवीसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पीवीसी बोलते हैं। और पीवीसी के दोस्त बहुत सारे क्या बनाए जाते हैं? पीवीसी के बहुत सारे क्या बनाए जाते हैं? खिलौने बनाए जाते हैं, पाइप बनाई जाते हैं, रोपर बनाई जाती है, फाइबर बनाई जाती है ना, बहुत सारी चीजें बनाई जाती है, रेनकोट बनाए जाते हैं, डिश बन, एंटीना बनाए जाते हैं, हैंडबैग बनाए जाते हैं, वाटर पाइप बनाए जाते हैं। अच्छा, एक, एक ऐसे लिख लो, आ, रेनकोट बनाए जाते हैं, डिश एंटीना बनाए जाते हैं, हैंडबैग्स और वाटर पाइप बनाए जाते हैं, और टाइल्स बनाई जाती हैं। जो फ्लोर टाइल्स होती हैं वो आपकी पीवीसी की बनाई जाती हैं, बात समझ रहे हो? फ्लोर, फ्लोर जो टाइल्स होती हैं वो पीवीसी की बनाई जाती है। तो यहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा, पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी की बात करें तो सबसे पहले क्या है, तो आप बताएंगे थर्मोप्लास्टिक है। दूसरा क्वेश्चन, पॉलीविनाइल क्लोराइड का मोनोमर क्या है, तो आप बताओगे विनाइल क्लोराइड। क्या है? विनाइल क्लोराइड, ठीक। तीसरा क्वेश्चन, इसका यूज कहां कहां करते हैं? इसका यूज ज्यादातर पाइप बनाने में करते हैं, इसका यूज टाइल बनाने में करते हैं, फ्लोर टाइल बनाने में करते हैं। तो ये सारे इसके क्या है, यूजेस हैं। इतनी बात क्लियर है, ठीक है। चले, एक है आपका पॉलीप्रोपीन। तो पॉलीप्रोपीन के नाम से ही आपको पता चल रहा है कि इसका मोनोमर क्या होगा। तो पॉली हटा दो, बाकी का मोनोमर हो जाएगा, सिंपल है। अगर हम यहाँ पे बात करें पॉलीप्रोपीन की, तो पॉली वर्ड हटा, हटा दीजिए तो बचा क्या, प्रोपीन। ऐसे हमने पॉलीविनाइल क्लोराइड बोला था, तो पॉली हटा दीजिए, बचा क्या, विनाइल क्लोराइड। ऐसे हमने इस पॉलीस्ट्रीन बोला था, पॉली हटा दीजिए, क्या बचा, स्टायरीन बचा। तो ये सब इसके मोनोमर्स हैं, ये सब क्या है, इसके मोनोमर्स हैं, बात समझ रहे हो। तो मोनोमर्स जुड़कर तब कई सारे यूनिट जुड़कर पॉलीमर बना रही है, इसीलिए तो वो इसके मोनोमर्स हैं। यानी एक यूनिट को क्या कहते हैं, मोनोमर कहते हैं। इतनी बात क्लियर है। तो पॉलीप्रोपीन की यूनिट क्या है, प्रोपीन है, यानी मोनोमर। अब प्रोपीन का फॉर्मूला आपको पता है, प्रोपीन का फॉर्मूला क्या होता है, C three C three H six, C three H six हो जाएगा कि नहीं। और इसका स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, ऐसे बनेगा। ये तो हम सब, सब आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में करवाए हैं, तो ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के एग्जाम्पल ही तो हैं, ये सब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के एप्लीकेशन ही तो हैं, ये सब हमने करवाया आपको, प्रोपीन का फॉर्मूला, ब्यूटीन का फॉर्मूला एटसेट्रा। तो सी थ्री एच सिक्स है, उसका स्ट्रक्चर ये C H three single bond C H double bond C H two. तो ये आपका क्या है दोस्त, प्रोपीन है। और ये कई सारी यूनिट अगर मिल जाए तो क्या बना देती है, पॉलीप्रोपीन। और पॉलीप्रोपीन क्या है आपका, एक थर्मोप्लास्टिक है। क्या है, थर्मोप्लास्टिक। और वो थर्मोप्लास्टिक क्या है, एक बहुलक है, एक पॉलीमर है। और कौन सा पॉलीमर है, सिंथेटिक पॉलीमर है। बात क्लियर है, समझ गए। चलिए अब इसका यूज अगर हम देखें तो इसका भी यूज खिलौना बनाने में करते हैं, पाइप बनाने में करते हैं, रोपर रस्सी वगैरह में करते हैं ना। तो ये सारी चीजें आप लोग याद रखिएगा। इसके बाद दोस्त आपका आता है ल्यूसाइट। एक और आपकी थर्मोप्लास्टिक है जिसको हम ल्यूसाइट कहते हैं। क्या कहते हैं, ल्यूसाइट कहते हैं। ये जो ल्यूसाइट है ना, ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक होती है, एकदम ट्रांसपेरेंट, मलाई जैसी आर पार चीजें दिखाई पड़ती हैं, समझ रहे हो। ये एक ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक है। क्या है, ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक है। अगर ये ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक है तो आप समझ गए होंगे इसका यूज कहां पे होता होगा। इसका यूज होता होगा लेंस बनाने में। कहां पे, कॉन्टैक्ट लेंस, जो चश्मा होता है ना, कॉन्टैक्ट लेंस यानी जो चश्मे होते हैं उनके लेंस बनाने में यूज किए जाते हैं, क्योंकि ल्यूसाइट एक ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक है। और इसकी अगर हम बात करें मोनोमर की, वो याद रखोगे मैथिल मैथाक्रिलेट, मैथिल मैथाक्रिलेट, इसका मोनोमर थोड़ा अलग से याद रखना पड़ेगा। जैसे टेफ्लॉन का मोनोमर अलग से याद रखना पड़ेगा। देखो पॉलीथीन का मोनोमर एथिलीन हो गया, पॉलिस्ट्रीन का मोनोमर स्टायरीन हो गया, पीवीसी यानी पॉलीविनाइल क्लोराइड का विनाइल क्लोराइड हो गया, पॉलीप्रोपीन का प्रोपीन हो गया। इनके तो आपको मोनोमर याद करने में दिक्कत नहीं है। टेफ्लॉन का मोनोमर आप कैसे याद रखोगे, जब उसका आप पूरा वाला दूसरा फॉर्मूला या, मतलब नाम याद रखोगे, जिसे हम बोलते हैं पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन। तो पॉली वर्ड हटा दो, टेट्राफ्लोरोएथिलीन, वो आपका टेफ्लॉन का मोनोमर हो गया। ऐसे ही ल्यूसाइट के मोनोमर को कैसे याद रखोगे, मैथिल मैथाक्रिलेट, मैथिल मैथाक्रिलेट, ये आपका ल्यूसाइट का हो जाएगा। और ल्यूसाइट की अगर हम बात करें तो इसको हम यूज करते हैं कॉन्टैक्ट लेंसेज में। तो ये जितने भी प्रकार थे, ये जितने भी टाइप थे, ये थर्मोप्लास्टिक के टाइप थे। क्या थे, थर्मोप्लास्टिक के टाइप थे, जिनको हम बार बार गर्म करके बार बार ठंडा भी कर सकते हैं। बार बार गर्म करें तो मुलायम हो जाएगा और ठंडा करें तो कठोर हो जाएगा, फिर गर्म करो मुलायम हो जाएगा, फिर ठंडा करो कठोर हो जाएगा। तो उससे क्या होगा कि हम उनको बार बार यूज कर सकते हैं, बार बार यूज कर सकते हैं। एक बार शेयर कर दो, सौ के पार पहुंचो भाई जल्दी से।
समझ आ गया कि नहीं? आगे बात करते हैं, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहां पे पॉइंट को समझते हैं। सेकेंड जो प्रकार है दोस्त वो है, अब इनके बारे में थोड़ा सा और देख लेते हैं। जैसे पॉलिस्ट्रीन की बात करें तो इसका एक प्रकार होता है स्टायरोफोम। आपने देखा होगा स्टायरोफोम एक पॉलीथीन का प्रकार होता है, सॉरी पॉलिस्ट्रीन का एक टाइप है स्टायरोफोम। तो ये है आपका स्टायरोफोम, ठीक है। स्टायरोफोम की बात करें तो ये एक पॉलिस्ट्रीन होती है, और पॉलिस्ट्रीन खुद में क्या है, एक पॉलिस्ट्रीन क्या है, एक थर्मोप्लास्टिक है। तो स्टायरोफोम भी क्या हो गया आपका, थर्मोप्लास्टिक हो गया, स्टायरोफोम थर्मोप्लास्टिक हो गया। और जो स्टायरोफोम है उसके ऐसे बर्तन बनते हैं, आपने देखा होगा, ये देख रहे हो, जिसमें पैकिंग वाली चीजें होती हैं ना, समोसा रख लिया, ये कटोरी है जिसको ऊपर से ढक रखा है, ये कटोरी है, है ना, पैकिंग वाली कटोरी, अगर आपको दिख रही हो, वैसे ज्यादा सफेद है तो आपको कम दिख रहा होगा, तो जो कटोरी होती है ना एकदम सफेद फाइबर जैसी दिखती है, वो प्लास्टिक, वो स्टायरोफोम की है। कप बने हुए हैं, ये कप यानी ग्लास स्टायरोफोम के बने हुए हैं, प्लेटें स्टायरोफोम की बनी हुई हैं। तो ये कुछ हैं जो स्टायरोफोम के यूजेस हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो याद रखना स्टायरोफोम एक टाइप है किसका, पॉलिस्ट्रीन का, और पॉलिस्ट्रीन खुद में क्या है, एक पॉलिस्ट्रीन खुद में एक क्या है, थर्मोप्लास्टिक है। थर्मोप्लास्टिक क्या है, एक सिंथेटिक पॉलीमर है। अब यहां पे दूसरी बात आ जाती है पॉलीथीन की। तो पॉलीथीन आपकी दो प्रकार की होती है, पॉलीथीन आपकी दो प्रकार की होती है। एक पॉलीथीन होती है निम्न घनत्व वाली पॉलीथीन, जिसको हम बोलते हैं लो डेंसिटी पॉलीथीन, एलडीपी। क्या बोलते हैं, लो डेंसिटी पॉलीथीन, जिसको बोला जाता है एलडीपी। क्या बोलते हैं दोस्त, लो डेंसिटी पॉलीथीन, शॉर्ट में बोलते हैं एलडीपी, यानी निम्न घनत्व वाली पॉलीथीन। निम्न घनत्व वाली जो पॉलीथीन होती है ये केमिकली इनर्ट होती है। केमिकली इनर्ट का मतलब ये किसी से क्रिया नहीं करेगी, सड़ेगी नहीं, गलेगी नहीं, ये बिल्कुल वैसी बनी रहती है। तो ये केमिकली इनर्ट है, टफ होती है मतलब मजबूत होती है, लेकिन फ्लेक्सिबल बहुत ज्यादा है, लचीली बहुत ज्यादा होती है, समझ रहे हो। और ये पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी का मतलब है कि अगर आप इस वाली पॉलीथीन को हाथ में पकड़ के अगर आप इलेक्ट्रिसिटी टच कर लो तो कुछ नहीं होगा, समझ रहे हो। तो यहां पे आपको याद रखना है केमिकली इनर्ट, टफ मतलब मजबूत, फ्लेक्सिबल मतलब आसानी से मुड़ जाएगी, टेढ़ी मेढ़ी आप ऐसे गुड़ी मुड़ी करके आप अपने जेब में रख लो। Poor conductor of electricity, electricity conduct नहीं करेगी। ये सारी बातें आपको समझ आ गई। ये होती लो डेंसिटी पॉलीथीन। अब इसी का यूज करते हैं, जो लो डेंसिटी पॉलीथीन है इसी का दोस्त यूज करते हैं, जो हम लोग सब्जी मार्केट से लेकर आते हैं वो पॉलीथीन यही वाली होती है, है ना। सब्जी लेकर आते हैं, कैरी बैग हो गए, जिनको हम क्या बोलते हैं, कैरी बैग का मतलब जिसमें हम सामान कैरी करते हैं, वो जितनी भी पॉलीथीन है वो सब यही वाली लो डेंसिटी पॉलीथीन होती है। और जो इलेक्ट्रिसिटी कैरिंग वायर्स होते हैं, जो तार होते हैं ना, तार, तार के ऊपर जो लपटी होती है पॉलीथीन, वो प्लास्टिक, वो एकदम मुलायम होती है, लचीली एकदम, तो वो भी आपकी इसी में बनाई जाती है। स्क्वीजिंग बोतल, स्क्वीज बोतल समझते हो, वो वाली बोतल जिनको हम दबा देते हैं आसानी से, पिच से निकल आती हैं चीजें, समझ रहे हो। जैसे हमने एक बोतल ली, सॉस वाली बोतल याद आ गई, सॉस वाली जो बोतल होती है ना, उसको हमने ऐसे दबाया, आसानी से सॉस निकल आता है। तो जिसको हम आसानी से दबाते हैं वो वाली जो प्लास्टिक है वो बोतलें बनाई जाती हैं, ठीक है, लो डेंसिटी पॉलीथीन की। खिलौने, एकदम मुलायम वाले खिलौने जिनको एकदम दबाते हैं एकदम वो सीटी बजती है, इस टाइप के जो खिलौने हैं ना, तो वो सारे खिलौने हो गए। और ये फ्लेक्सिबल जो पाइप होते हैं, फ्लेक्सिबल पाइप का मतलब आपने देखा होगा एकदम मुलायम पाइप, बिल्कुल मुलायम पाइप, जिनको आसानी से मोड़ दो, टेढ़े कर दो, मेढ़े कर दो, जो आपके घरों में होंगे, जो आपके घरों में होंगे, जिससे हम लोग खेलते हैं, यानी कि पानी में पाइप में लगा दिया और लंबा सा खींच ले आए पाइप और बस धार लगाई आगे बहुत दूर दूर तक, है ना, मोड़, वो आसानी से मुड़ जाता है, एकदम मुलायम पाइप। तो ये सारी चीजें हम बनाते हैं किसका यूज करके, लो डेंसिटी पॉलीथीन का यूज करके, मतलब एलडीपी का यूज करके, समझ गए। और ये पॉलीथीन क्या है आपकी, थर्मोप्लास्टिक है। बार बार मैं याद करवा दे रहा हूं, यहीं के यहीं, थर्मोप्लास्टिक है और सिंथेटिक पॉलीमर है, ठीक है। चलिए, प्लास्टिक के रैप्स आपने देखे होंगे, प्लास्टिक के रैप आपने देखा होगा खाना आना लपेटने के लिए या किसी चीज को लपेटना उसके अंदर, तो वो जो रैप्स आते हैं ना प्लास्टिक की जो पूरी वो आती है, रोल आता है जिसमें हम पन्नी निकालते हैं और चिपका देते हैं पूरी, है ना, वो सारी चीजें लो डेंसिटी पॉलीथीन से बनती हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अब होती है हाई डेंसिटी पॉलीथीन। अब है हाई डेंसिटी पॉलीथीन एचडीपी, उच्च घनत्व वाली पॉलीथीन। दूसरा जो प्रकार है वो है हाई डेंसिटी पॉलीथीन, उच्च घनत्व वाली पॉलीथीन, ठीक है। अभिषेक कुमार लेट क्यों आए दोस्त, बेहतरीन टॉपिक है ये, शानदार टॉपिक है। चलिए हाई डेंसिटी पॉलीथीन की बात करें, उच्च घनत्व पॉलीथीन की अगर हम बात करें तो it is also chemically inert, ये भी आपकी केमिकली इनर्ट है, मतलब ये किसी से क्रिया नहीं करेगी, सड़ेगी नहीं, गलेगी नहीं। ये और ज्यादा टफ होती है, बहुत ज्यादा टफ होती है, मतलब ये तो सबसे ज्यादा टफ है, मजबूत है, कठोर है, हार्ड है, मतलब मजबूत, कठोर, टफ। फॉर मैन्युफैक्चरिंग बकेट, इसी की क्या बनाई जाती हैं, बाल्टियां बनाई जाती हैं। आपके घर में देखा एक से एक मजबूत बाल्टी होती है, इसी की बनाई बना दी जाती है। डस्टबिन, डस्टबिन इसी के बना दिए जाते हैं। बोतल इसी की बनाई जाती है, जो मजबूत वाली बोतल है, जो दबे ना, है ना। आज एक तो होती है स्क्वीजिंग वाली, सॉस निकालने वाली, और एक ये वाली, और इसके अलावा पाइप वगैरह जो मजबूत वाले पाइप हैं, तो वो सब आपके लो हाई डेंसिटी पॉलीथीन से बनाए जाते हैं, ठीक है, एचडीपी से। इतनी बात क्लियर हो गई।
समझ आया इतना? एक बार दोस्तों लाइक कर दो सेशन को जल्दी से, सभी स्टूडेंट एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, ठीक है, जल्दी से भाई, लेट मत आया करो क्लास में, टाइम से आया करो। आपकी ये इंपॉर्टेंट क्लासेस है, शानदार क्लासेस चल रही हैं। अब ये जितने भी टॉपिक होने वाले हैं एनडीए और सीडीएस के लिए, दोनों के लिए हैं, एनडीए और सीडीएस दोनों के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ये डेली बेसिस डेली लाइफ वाली चीजें हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट देख लो यहाँ पे टेफ्लॉन के बारे में हमने अभी बताया था आपको, ये होता है एक्चुअल में टेफ्लॉन। टेफ्लॉन के बारे में अभी हमने बताया था, क्या बताया था, C F two double bond C F two, ये हो गया टेट्राफ्लूरोएथिलीन। और इसकी कई सारी यूनिट यानी एन लगा दिया। एन का मतलब ऐसे होता है जैसे यहाँ पे एन की जगह आपने दस रख दिया तो इसका मतलब दस यूनिट हो गई टेट्राफ्लोरोएथिलीन की, पंद्रह लिख दिया तो पंद्रह हो गई, तो इसलिए हम एन लिख देते हैं, कितनी भी हो सकती हैं, ठीक है। तो ये हो गया पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन, ये मोनोमर हो गया, ये इतना मोनोमर है, ये पॉलीमर हो गया, ठीक है, ये याद रखना। हाई प्रेशर और कैटालिस्ट, कैटालिस्ट का यूज जब हम करते हैं और जोड़ते हैं तो ये बन जाता है टेफ्लॉन। क्या बन जाता है? टेफ्लॉन बन जाता है, ठीक है। अब इसका यूज देख लो क्या है टेफ्लॉन का। इट इज केमिकली इनर्ट, ये भी केमिकली इनर्ट है, ये भी रासायनिक अभिक्रिया नहीं करता है, किसी चीज से सड़ता नहीं है, गलता नहीं है। Resistance to attack by corrosive reagent, और इसमें जो जंग वगैरह नहीं लगती आसानी से, यानी ये कोरोसिव नहीं होता है, ये जल्दी से सड़ता गलता नहीं है, इसमें जंग जंग नहीं लगेगी, जल्दी से सड़ेगा गलेगा नहीं। अब इसका यूज देखो कहाँ करते हैं, आपने देखा होगा कुछ सील होती है ना, ऑयल सील्स, कुछ इंजन वगैरह होते हैं उनमें ऑयल सील होती हैं, आपने गाड़ियों में देखे होंगे, ये सील होती हैं, सील, ये सील्स होती हैं, इस टाइप की सील आपने देखी होंगी। इन सीलों को बनाने के लिए टेफ्लॉन का यूज करते हैं और इसी की कोटिंग होती है किसके अंदर, बर्तनों के अंदर, इसी की कोटिंग होती है बर्तनों के अंदर। तो it is used for making oil seals, तेल वाली सील बनाने में। गैस्केट्स, ये होते हैं बांसर, बांसर, गैस्केट मतलब बांसर बनाने में, और non stick surface coated utensils, और जो बर्तन हमारे होते हैं जैसे कि कुकर हो गया, जो आजकल बर्तन आ रहे हैं सब्जी बनाने वाले, उनमें चिपके ना सब्जी, तो उसको अंदर जो ब्लैक कोटिंग है वो आपकी इसी टेफ्लॉन की होती है, ठीक है, समझ गए। और टेफ्लॉन क्या है, थर्मोप्लास्टिक है। इसका मोनोमर क्या है, पॉली टेट्राफ्लोरोएथिलीन। इसको और किस नाम से जानते हैं टेफ्लॉन को, पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन। बार बार बता रहा हूं मैं ताकि यहीं के यहीं याद हो जाए, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट है ये। चलिए आगे बात करते हैं। अब देखो टेफ्लॉन जो होता है, Teflon coating undergo decomposition at temperature above 300 degree Celsius, यानी जो टेफ्लॉन की कोटिंग है वो 300 से नीचे के डिग्री, 300 डिग्री सेल्सियस के नीचे टेम्परेचर तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो ना तो ना तो वो गलेगी, ना तो वो जलेगी, ना वो पिघलेगी, कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। लेकिन 300 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा टेम्परेचर दिया तो टेफ्लॉन की जो कोटिंग है वो खराब हो जाती है, टेफ्लॉन की कोटिंग खराब हो जाती है, ठीक है, समझ गए ये बात, क्लियर है।
तो ये आपको बातें याद रखनी है। नेक्स्ट पॉइंट समझ लीजिए यहाँ पे थर्मोसेटिंग प्लास्टिक दूसरी जो टाइप है, एक तो थर्मोप्लास्टिक हो गई, फिर उसी में हमने कई सारे टाइप देखे, और थर्मोप्लास्टिक के बाद हमने दो चीजें और देखी थी। क्या देखी थी थर्मोप्लास्टिक के बाद में दो चीजें, हमने थर्मोप्लास्टिक के बाद में दो चीजें, low density polythene and high density polythene, है ना। तो अब हमारी थर्मोप्लास्टिक हो गई है। अब कल का जो टॉपिक, कल ये वाला चैप्टर खत्म हो जाएगा, ये वाला टॉपिक कल हम कराएंगे थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, रबड़ के बारे में बताएंगे, फाइबर के बारे में बताएंगे और इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेंगे, ठीक है। तो कल आप लोग सेम टाइम पे आ जाना 11 बजे की क्लास में, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पॉलीमर खत्म होने के बाद और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक मिलेगा आपका। अब आपके ऐसे बढ़िया बढ़िया टॉपिक मिलने वाले हैं, ठीक है। तो फिर मिलते हैं फिर कल सेम टाइमिंग पे 3 बजे वाली क्लास में, सीडीएस स्पार्टन बैच में क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए आ जाना, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है। ये वाली एक बार करो ना करो, लेकिन वो क्लास क्वेश्चन प्रैक्टिस की मत छोड़ना आप, और ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों मत छोड़ना, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं फिर कल सेम टाइमिंग पे। क्लास अच्छी लगी हो तो कमेंट करके जरूर जाना, 6 7 8 कमेंट आते हैं, हम देखते हैं, उनको लाइक कर देते हैं, बाकी के कमेंट आते नहीं है, बाकी बच्चे सोते रहते हैं, आलस करते हैं कमेंट को लिखने में। करना मत आलस, एक बार शेयर कर देना, लाइक कर लेना, नए स्टूडेंट सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं कल सेम टाइमिंग पे। जय हिंद।
हमें पता है आपका सपना है राफेल की तरह उड़ान भरने का, हमें पता है आपका सपना है विक्रांत की तरह गहराइयों को मापने का।
कट कर दिया।
तो आपके इसी सपने को साकार करने के लिए Exampuur Defence Warrior टीम लेकर आई है एयरफोर्स के लिए राफेल बैच और नेवी के लिए विक्रांत बैच, जिसमें आपको मिलेंगे six plus hour live classes, thousand plus hours total live classes, daily notes, PDFs और साथ ही साथ स्पेशल प्रैक्टिस सेशन। तो अपने सपने को साकार करने के लिए आज ही डाउनलोड करें Exampur ऑफिशियल ऐप को। धन्यवाद।